तो बाद में अपने माता पिता के विरुद्ध जाकर के Nayanthara ने घर वापसी की सनातन संस्कृति में। और इसके बारे में जब उनसे पूछा गया था तो उन्होंने उदयनिधि स्टालिन के उस घिनौने वक्तव्य के बाद में तमिल फिल्म इंडस्ट्री के बड़े बड़े डायरेक्टर्स उदयनिधि स्टालिन के सपोर्ट में आकर के खड़े हो गए थे। बड़े बड़े, हाँ, कौन कौन? मारी सेल्वराज, वेट्रीमारन, पारंजीत। भाई Netflix के तो कितने सारे कंटेंट का विरोध हुआ है, उनकी ले, लैला वेब सीरीज का कितना विरोध हुआ था, सीक्रेट गेम्स का भी विरोध हुआ था, घुल का भी विरोध हुआ था, और बाकी तो वोक प्रोपेगेंडा से तो पूरा उनका कंटेंट लिस्ट भरी हुई है Netflix इंडिया की। कौन से कंटेंट को उन्होंने हटाया? श्याम सिंघा रॉय जो इतिहास की। ओम नारायण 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 नारायण। सब मित्रों को राम राम, सबका स्वागत है दोस्तों। कैसे हैं आप सब दोस्तों? सर्वप्रथम सभी मित्र कमेंट सेक्शन में जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय घोष लगा दीजिए। अभी हम बात करने वाले हैं Annapoorani फिल्म के बारे में। मैं जानता हूं कि काफ़ी मैं <laughs> लेट हो गया हूं, पर पीछे बीस बाईस दिनों तक मैंने कोई video डाला नहीं था। उसी बीच में इसको लेकर के पूरा विवाद खड़ा हुआ था, तो आ, इस कारण से तब मैं इस पर चर्चा नहीं कर पाया था। परंतु अभी कुछ ऐसे विषय हैं, मुद्दे हैं जिन पर मुझे लगता है कि चर्चा होना आवश्यक है। इसी कारण से इतना देरी से ही सही पर मैं ये video बना रहा हूँ। सबसे पहली बात तो Annapoorani को Netflix पर रिलीज़ किया गया था और Netflix से हटाए जाने के एक दिन पहले ही मैंने इसे देख लिया था, तो फिल्म मैंने देखी हुई है। ये कोई फिल्म का Review नहीं है, Review तो मैं हमारे Pratik फिल्म थियरी चैनल पर ही सारे अपलोड करता हूँ। बाकी मैं इसकी कहानी में कोई जाने नहीं वाला, क्योंकि अधिकतर मित्रों को इसके बारे में पता चल ही गया होगा, सोशल मीडिया पर काफ़ी इसको लेकर के चर्चा हुई है, तो उन्हीं बातों को बार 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 घिस के भी कोई फ़ायदा नहीं है। मैं यहाँ पर कुछ अलग विषय पर चर्चा करना चाहता हूँ। इसे ओटीटी प्लेटफॉर्म से हटाए जाने को काफ़ी सेलिब्रेट किया गया हमारे राष्ट्रवादी मित्रों के द्वारा, ये मैंने देखा। परंतु मुझे मुझे एक बात का बड़ा आश्चर्य हुआ कि Annapoorani फिल्म में ऐसा अलग या नया क्या देख लिया लोगों ने, मुझे ये बात ही समझ में नहीं आई। क्योंकि भाई अधिकतर, मैं तो जब से चैनल शुरू किया पिछले पाँच छः वर्षों के हमारे वीडियोस उठाकर देख लीजिए, बार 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 मैंने कई सारे अलग से वीडियोस भी बनाए हुए हैं और दूसरे वीडियोस में भी बीच बीच में मैंने भाई पचासों बार बोला हुआ है कि भाई तमिल और मलयालम फिल्म इंडस्ट्री पर पिछले आठ दस वर्षों में वामपंथी फिल्म मेकर्स ने पूर्ण रूप से वर्चस्व वहां पर बना लिया है और अधिकतर फिल्में वामपंथी प्रोपेगेंडा से भरी हुई ही होती है। और इसी कारण से आप देख लीजिए जो लेफ्ट का इकोसिस्टम है या एलिट क्रिटिक्स है, वे हमेशा उन प्रोपेगेंडा फिल्मों को, तमिल और मलयालम फिल्म इंडस्ट्री की उन प्रोपेगेंडा फिल्मों को वो प्रमोट करते रहते हैं। ये आपने देखा होगा पिछले पाँच छः वर्षों में ये ट्रेंड बना हुआ है और इस पर मैंने कई बार चर्चा की हुई है। तो मुझे एक ही बात का आश्चर्य हुआ कि भाई Annapoorani फिल्म में ऐसा अलग क्या देख लिया, नया क्या देख लिया, ये तो वही कॉमन बात है <laughs> तमिल और मलयालम फिल्म इंडस्ट्री में, ये तो बहुत कॉमन ट्रेंड है, ये तो हर हफ्ते ऐसा कोई ना कोई कंटेंट रिलीज होता ही रहता है। अभी थोड़ा सा मैं उदाहरण देना चाहता हूँ।
उदयनिधि स्टालिन ने सनातन संस्कृति के समूल नाश को लेकर के बहुत ही घिनौना ऐसा बयान दिया था। देखिए, मलेरिया, डेंगू, कोरोना वगैरह के साथ में तुलना की थी सनातन संस्कृति की और कहा था कि जैसे डेंगू मलेरिया को समूल नाश करना आवश्यक है, वैसे ही सनातन संस्कृति का भी समूल नाश करना आवश्यक है, बराबर। उदयनिधि स्टालिन के उस घिनौने वक्तव्य के बाद में तमिल फिल्म इंडस्ट्री के बड़े बड़े डायरेक्टर्स उदयनिधि स्टालिन के सपोर्ट में आकर के खड़े हो गए थे। बड़े बड़े, हाँ, कौन कौन? मारी सेल्वराज, वेट्रीमारन, पा रंजीत, सेलिब्रेटेड डायरेक्टर्स है। पूरा का पूरा लेफ्ट का इकोसिस्टम, एलिट क्रिटिक्स इन डायरेक्टर्स को खूब प्रमोट करते हैं। उनकी इसी विचारधारा के कारण प्रमोट किया जाता है। ऐसा नहीं कि वो टेक्निकली वेल मेड फिल्में बनाते हैं इस कारण से एलिट क्रिटिक्स प्रमोट करते ही नहीं, नहीं नहीं, इनकी इसी विचारधारा के कारण इनको सेलिब्रेट किया जाता है, प्रमोट किया जाता है। पा रंजीत की काला फिल्म का उदाहरण लीजिए, जिसमें रजनीकांत मुख्य भूमिका में थे। प्रभु श्री रामचंद्र जी की हत्या को सेलिब्रेट किया है काला फिल्म में, सिंबॉलिक वे में प्रभु श्री रामचंद्र जी की हत्या को सेलिब्रेट किया। फिल्म के एंडिंग में रजनीकांत, उनका कैरेक्टर रावण के सिंबॉलिक एक प्रतीक के रूप में दिखाया है, और उनके जो फॉलोअर्स होते हैं रावण के, वो नाना पाटेकर के कैरेक्टर को लिंच कर रहे हैं, जो हरि नाम का कैरेक्टर है उसको वो लिंच कर रहे हैं, और प्रभु श्री रामचंद्र जी के प्रतीक के रूप में उसे दिखाया है। ये पा रंजीत की फिल्म हो गई जो उदयनिधि स्टालिन के बयान का समर्थन किया था। और इन डायरेक्टर्स ने कहा था कि हम भी अपनी फिल्मों के माध्यम से इसी विचारधारा को प्रमोट करते हैं, वो तो गर्व के साथ में ये कहते भी है। उसके बाद में मारी सेल्वराज की कर्णन का उदाहरण ले लीजिए। भगवान श्री कृष्ण की हत्या को सेलिब्रेट किया है धनुष की फिल्म। धनुष के कैरेक्टर का नाम कर्ण है, कर्ण और द्रौपदी का प्रेम वहां पर दिखाया है, जो भी ये सिंबॉलिक वे में सब बातें वहां पर दिखाई गई है। कानाबिरन नाम का भगवान श्री कृष्ण का नाम तमिल में कानाबिरन भी है एक, तो उस पात्र की हत्या कर्ण एंडिंग में करता है, गला काट देता है और उसको सेलिब्रेट किया है कर्णन फिल्म में, मारी सेल्वराज की फिल्म। वेट्रीमारन की भी फिल्म है। ये सब हाँ टेक्निकली वेल मेड होती है फिल्में भाई, इसमें कोई संदेह नहीं। ये बात मैं हमेशा कहता हूँ कि वामपंथी फिल्म मेकर्स तो भाई उनकी जो क्राफ्ट पर पकड़ है, टेक्निकली एक्सट्रीमली वेल मेड उनकी फिल्में होती है। तो ये तो ये तो मैंने कुछ मुख्य मुख्य डायरेक्टर्स के नाम लिए, बाकी तो लगातार ऐसी प्रोपेगेंडा फिल्में तमिल और मलयालम फिल्म इंडस्ट्री से पिछले आठ दस वर्षों में आती जा रही है, आती जा। Annapoorani में अलग क्या देख लिया, ये मुझे थोड़ा सा आश्चर्य हुआ। और इसके बैन करने को सेलिब्रेट क्यों किया? फिर तो भाई पूरी की पूरी तमिल और मलयालम फिल्म इंडस्ट्री की अधिकतर जो 90 परसेंट नाइन्टी फाइव परसेंट फिल्में हैं सबको बैन करना अगर कर दिया तब चलो सेलिब्रेट किया तो समझ भी सकते हैं। और क्या अचीव हुआ Annapoorani फिल्म का वो जो सीन है जहां पर हमारे प्रभु श्री रामचंद्र जी को मांसाहारी कहा है, पूर्ण रूप से गलत अर्थ बताकर, गलत संदर्भ दे करके। रामायण में जगह जगह पर प्रभु श्री रामचंद्र जी के संयम के बारे में, सात्विकता के बारे में जगह जगह पर उदाहरण आते हैं।
वनवास की अगर हम बात करें तो प्रभु श्री राम बीस से अधिक जगहों पर उदाहरण आते हैं कि प्रभु श्री रामचंद्र जी कंदमूल और फल खाकर वलकल्य पहनकर तपस्वी की नाई उन्होंने जीवन जिया वन, वनवास में, तपस्वी की नाई जीवन, कंदमूल और फल खाकर और वलकल पहनकर, बीस से अधिक जगह पर ये उदाहरण आते हैं। परंतु वामपंथियों को उससे कोई आने देना है, हमें तो हमें तो कुछ भी उटपटांग से संदर्भ लेकर के आने हैं ना, गलत अर्थ बताने हैं। बीस से ज़्यादा जगहों पर उदाहरण आएंगे कि कंदमूल फल खाकर वलकल पहनकर तपस्वी की नाई जीवन जिया, जमीन पर सोए, वो सब बातें हमें नहीं सुनाई देती भाई, हमको तो अपना प्रोपेगेंडा प्रमोट करना है। यही नहीं, योग वशिष्ठ महारामायण अगर आप पढ़ेंगे तो गुरु वशिष्ठ जी प्रभु श्री रामचंद्र जी के बारे में कहते हैं कि सच्शिष्यों में तुम श्रेष्ठ हो राम, सच्शिष्य में जितने भी सद्गुण होने चाहिए वे सब तुम में है। तुम में वैराग्य है, जिह्वा का संयम है, इंद्रिय संयम है, मनोनिग्रह है, तितिक्षा है, मोक्ष की इच्छा है। तो ये सारे सद्गुण प्रभु श्री रामचंद्र जी में हैं, ये गुरु वशिष्ठ जी कहते हैं। वनवास काल में भी सब, तो फिर भी जो गलत वो श्लोक आता है प्रभु श्री रामचंद्र जी को मांसाहारी बताने का, वो सीन तो Facebook पर मिलियन मिलियन व्यूज है भाई, उस सीन को काट करके बड़ा शेयर कर रहे हैं Facebook पर, मैंने सामने मेरे रिकमेंडेशन में आए थे Facebook पर वो वीडियो। तो वो उस एक फिल्म को बैन करने को सेलिब्रेट करना, मतलब ये मुझे कम से कम उससे क्या अचीव हो गया? हुँ? हर हफ्ते तो प्रोपेगेंडा फिल्में आ ही रही ना, क्या उनको हम बैन कर सकते हैं? मारी सेल्वराज, वेट्रीमारन, पा रंजीत, इनके बकेट में तो भाई बड़ी बड़ी फिल्में हैं, बड़ी बड़ी फिल्में आ रही है उनके आने वाले समय में, और वही सोशलिस्ट कम्युनिस्ट माइंडसेट की वामपंथी विचारधारा की फिल्में वो है, तो क्या वो बैन हो जाएंगी? कर लेंगे बैन? <laughs> और उनके विरोध में आप कुछ बैन का बोल कर भी देख लीजिए, पूरा वोक इकोसिस्टम खड़ा हो जाएगा वेट्रीमारन, पा रंजीत उनके सपोर्ट में। हालांकि Annapoorani के सपोर्ट में कोई खड़ा क्यों नहीं हुआ वामपंथी वोक, मुझे ये कम से कम समझ में नहीं आया। Nayanthara, उनके बारे में मैं कोई ज़्यादा, मैंने उनकी बहुत फिल्में देखी, ऐसी बात नहीं है, जो कुछ भी कहीं पर कुछ भी एक का दो, दो तीन शायद फिल्में देखी होंगी, पर मैं उनके बारे में जितना जानता हूँ, एक बात मैंने सोशल मीडिया पर पढ़ी थी कि वे, उनका एक ईसाई परिवार में जन्म हुआ, ईसाई रीति रिवाजों के अनुसार ही उनका लालन पालन हुआ, परंतु बाद में अपने माता पिता के विरुद्ध जाकर के Nayanthara ने घर वापसी की सनातन संस्कृति में। और इसके बारे में जब उनसे पूछा गया था तो उन्होंने कहा कि ये उनका व्यक्तिगत जीवन है और अपनी स्वेच्छा से, खुशी से उन्होंने घर वापसी सनातन संस्कृति में की। पूरे वैदिक रीति रिवाजों के अनुसार वैदिक मंत्रोच्चारण कर मंत्रोच्चारण करते हुए Nayanthara ने हिंदू संस्कृति में घर वापसी की। ये हमें उनके बारे में पढ़ने को, जानने को मिलता है। अब मुझे नहीं पता कि Annapoorani को ओटीटी से हटाए जाने के बाद में भी लेफ्ट का इकोसिस्टम उस फिल्म के सपोर्ट में आकर के क्यों खड़ा नहीं हुआ, इसके पीछे का रीज़न तो मैं नहीं जानता हूं, परंतु भाई लेफ्टिस्टों को, लिबरल्स को तो एक कारण ही चाहिए होता है ना सपोर्ट में खड़े होने का, पर यहाँ पर ऐसा कुछ बहुत आउटरेज उन्होंने किया हो ये मैंने नहीं देखा।
बाकी अगर हमें सच में कुछ बदलाव लाना है तो ऐसी कुछ छोटी मोटी चिंदी फिल्म उसको कोई ओटीटी से हटा दिया, उसको हम सेलिब्रेट करें, इससे कुछ अचीव नहीं होने वाला। प्रोपेगेंडा, बड़ी बड़ी प्रोपेगेंडा फिल्में हर हफ्ते आ रही है और उनको भी बैन बॉयकॉट करके कोई सिद्ध, मैं हमेशा से कहता आया हूं ये बैन और बॉयकॉट बचकानी बातें हैं, बच्चों वाली बातें हैं। इंटरनेट के युग में आप बैन और बॉयकॉट की बातें कर रहे हैं, ये संभव ही नहीं है सबसे पहली बात तो। और सच में बदलाव लाना है तो हमें अपने फिल्म मेकर्स, अपने राइटर्स, अपना इकोसिस्टम खड़े करने की आवश्यकता है, तब कुछ बदलाव आ सकता है। बाकी अभी तो आप लेफ्टिस्टों को, वामपंथियों को अवसर दे रही है बोलने का कि देखो देखो ये फांसीवादी है, इन्होंने एक फिल्म को हटवा दिया ओटीटी से। भाई Netflix के तो कितने सारे कंटेंट का विरोध हुआ है, उनकी ले, लैला वेब सीरीज का कितना विरोध हुआ था, सीक्रेट गेम्स का भी विरोध हुआ था, घुल का भी विरोध हुआ था, और बाकी तो वोक प्रोपेगेंडा से तो पूरा उनका कंटेंट लिस्ट भरी हुई है Netflix इंडिया की। कौन से कंटेंट को उन्होंने हटाया? श्याम सिंघा रॉय जो इतिहास की, भारतीय इतिहास की, भारतीय सिनेमा के इतिहास की सबसे घिनौनी प्रोपेगेंडा हिंदू विरोधी फिल्म श्याम सिंघा रॉय अभी भी चल रही है ना, हट गई क्या वो? कौन सी फिल्म हट गई? और इस एक फिल्म को मेरे अनुसार तो Netflix ने बस अपना कुछ एक पॉजिटिव इमेज बनाने के लिए कि देखो देखो हम भी हिंदू विरोधी नहीं है, बस उस कारण से शायद हटाया होगा, पता नहीं क्या रीज़न है। पर भाई उनका तो पूरा लिस्ट ही भरी हुई है हिंदू विरोधी कंटेंट से। कौन से कंटेंट को उन्होंने हटा दिया? सच में वो हिंदुओं का सम्मान करते तो लैला को हटा दे, घुल को हटा दे, सीक्रेट गेम्स को हटा दे, श्याम सिंघा रॉय को हटा दे, उनको तो पूरा प्रमोट करते हैं ना। तो ये Annapoorani का भाई मुझे कम से कम समझ में नहीं आया कि ये क्या, क्यों इस <laughs> इसमें अलग क्या दिख गया, क्योंकि तमिल और मलयालम फिल्म इंडस्ट्री की प्रॉब्लमेटिक फिल्मों की अगर हम लिस्ट बनाए ना तो Annapoorani तो सबसे निचले पायदान पर आएगी, उससे कई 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 गुना ज्यादा प्रॉब्लमेटिक फिल्में आती रहती है, अभी भी अवेलेबल है, सब जगह पर धड़ल्ले से चलती है। पूरा का पूरा ये बॉलीवुड का या लेफ्टिस्टों का इकोसिस्टम उन फिल्मों को खूब धड़ल्ले से प्रमोट भी करता है। तो ये ऐसी कुछ कई छोटी मोटी चिंदी फिल्म उसको कहीं से हटा दिया और उसको हम सेलिब्रेट करने लग गए, तो भाई फिर तो कुछ, फिर फिल्म इंडस्ट्री में राष्ट्रवादी विचारधारा का कुछ नहीं हो सकता। हम ग्रो कैसे करेंगे ऐसी छोटी छोटी बातों को अगर हम सेलिब्रेट करने लग जाए? हमें अपना इकोसिस्टम खड़ा, अपने फिल्म मेकर्स खड़े करना। हम अपनी विचारधारा के लिए क्या कर रहे हैं? बी ग्रेड टाइप चिल्ला चोट वाली फिल्में बना रहे हैं, उससे यंग जनरेशन को हम अपने साथ में जोड़ेंगे। नई जनरेशन तो देखेगी ना कि भाई वामपंथी फिल्म मेकर्स तो टेक्निकली इतनी एक्सट्रीमली वेल मेड फिल्में बनाते हैं, तो वो तो वहां पर आकर्षित होंगे, और राष्ट्रवादी फिल्म मेकर्स बस चिल्ला चोट और बी ग्रेड फिल्में। तो ऐसे बदलाव नहीं आता भाई, इससे तो हम और ज़्यादा माइनस में निगेटिव जा रहे हैं कला और साहित्य के क्षेत्र में राष्ट्रवादी विचारधारा की दृष्टि से। कुछ सकारात्मक तो भाई मुझे इससे कम से कम नहीं दिखाई दिया। ये मेरे विचार थे, परंतु ये चर्चा होना आवश्यक है, ऐसा मुझे लगा। बाकी आप सब मित्रों के इस पर क्या विचार है मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।